Hello guys, welcome to our Infy SKY channel. Okay, कैसे हो सब लोग? I hope सब लोग ठीक ही रहेंगे। ओके, तो मैं आज आप देख सकते हैं यहाँ पे razorpay, तो मुझे ना कॉल्स आ रहे हैं बहुत और मैसेजेस मेल्स भी आ रहे हैं, व्हाट्सएप पे मैसेजेस आ रहे हैं, मेल्स आ रहे हैं कि मेरा अकाउंट एक्टिवेट हुआ है लेकिन लाइव मोड में नहीं जा रहा है। ओके, ऐसे बहुत मैसेजेस आ रहे हैं। ओके, तो मैं आपको दिखाऊंगी कि मेरे ऑलरेडी दो अकाउंट्स एक्टिवेटेड है जो मैंने बिफोर अगस्त 22 से पहले निकाले, ओपन किए हुए थे। तो मैं यहाँ पे दिखाऊंगी आपको कि आपका समझो आपका अकाउंट एक्टिवेट है तो कैसे दिखेगा और लाइव मोड में कैसे स्विच होगा, वो आपको आज मैं दिखाने वाली हूँ। ओके, तो मेरा अकाउंट एक्टिवेट है, इसी से मैं अभी लॉगिन कर रही हूँ। ओके, तो लॉगिन करने के बाद हमारा क्या होगा कि razorpay का ओपन हो जाएगा। और थोड़े लोग बोल रहे हैं कि मैं ऐसे ही बोल रही हूँ, मेरे पास अकाउंट नहीं है, तो मैंने सोचा कि यही बेस्ट है कि जहाँ पे मैं आपको दिखा सकती हूँ कि मेरा भी अकाउंट है जो ऑलरेडी एक्टिवेटेड है, अकाउंट एक्टिवेट, जहाँ पे मैं लाइव पेमेंट भी कर सकती हूँ। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि मेरा एक एक्टिवेटेड अकाउंट है। ओके, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि अकाउंट एक्टिवेटेड, कैप्चर सेटिंग्स, और यहाँ पे भी देखो आपकी test mode payments account activated ऐसा आना चाहिए कि अकाउंट एक्टिवेटेड आया तभी आपका अकाउंट से, क्योंकि थोड़े लोग बोल रहे हैं कि मैडम अकाउंट भी एक्टिवेट हुआ है, KYC भी क्लियर हुआ है, अकाउंट एक्टिवेट नहीं KYC approve हुआ है, फिर भी मैं हमारे टेस्ट मोड में नहीं जा रहा है। जब तक आपका यहाँ पे अकाउंट एक्टिवेटेड नहीं आएगा तब तक आप लाइव पेमेंट्स नहीं कर सकते। ओके, तो ध्यान में रखो कि KYC approve हुआ तो भी ये आना चाहिए कि अकाउंट एक्टिवेटेड, जब ये आएगा तभी आपका अकाउंट क्या होगा कि आप लाइव पेमेंट कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारा टेस्ट मोड है, तो मुझे लाइव मोड में जाना है तो मैं डायरेक्टली करूँगी कि लाइव मोड। ओके, आप समझो कि तभी आपका अकाउंट एक्टिवेट हुआ है करके। आप यहाँ पे देख सकते हैं अभी मेरा लाइव मोड में है और मैं लाइव अभी पेमेंट एक्सेप्ट कर सकती हूँ यहाँ पे। ओके, तो इसलिए मैं बोल रही हूँ कि आपका KYC approve हुआ तो भी आपको जब तक यहाँ पे अकाउंट एक्टिवेटेड नहीं आएगा तब तक आपका अकाउंट एक्टिवेट नहीं होगा और आप कौन से भी पेमेंट एक्सेप्ट नहीं कर सकते। ओके, तो आप देखो कि चेक करते रहिए। अभी तो ऑनबोर्डिंग की वजह से नहीं हो रहा है, फिर भी मैं ये वीडियो क्यों बना रही हूँ, क्योंकि बहुत मैसेजेस आ रहे हैं कि KYC approve हुआ है फिर भी लाइव मोड में नहीं जा रहा है। जब तक अकाउंट एक्टिवेट नहीं होगा तब तक आप नहीं जाओगे, मतलब आपको लाइव मोड नहीं मिलेगा। ओके, तो मैं ईजिली यहाँ पे लाइव मोड, बाद में टेस्ट मोड में भी इजीली मैं क्या कर सकती हूँ, स्विच कर सकती हूँ। ओके, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि स्विच हो रहा है मेरा, अभी टेस्ट मोड में आ गया। ओके, तो I hope ये इन्फॉर्मेशन आपको बहुत अच्छी लगी होगी, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट था कि अकाउंट एक्टिवेट कैसे होता है और आप लाइव मोड में कैसे स्विच होता है। तो मैंने आज आपको सब कुछ क्लियर किया है। ओके, तो आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, कमेंट करो, फ्रेंड के साथ भी शेयर करो, उनको भी बहुत यूज़फुल होगा ये वीडियो। ओके, और thank you so much everyone, thank you. और कुछ भी क्वेश्चंस कमेंट्स है तो प्लीज़ कमेंट में कमेंट करो। Thank you so much.